Hello friends and dear student, welcome to online platform of Sharda Sadan. Today, uh, today we are discuss about TCA cycle. Obviously you can say citric acid cycle या Krebs cycles. यहाँ पे हम कुछ इंट्रोडक्शन ले लेते हैं। देखो, हैंस क्रेब्स नाम का जो साइंटिस्ट था उसने इसके बारे में डिस्कस किया था, इसलिए इसको क्रेब्स साइकिल भी कहा जाता है और इसको citricacid cycle भी कहा जाता है। citricacid cycle, इसको citricacid cycle क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है, जो stable product, first stable product बनता है इस साइकिल में, वो सिट्रिक एसिड होता है, वो सिट्रिक एसिड होता है और छह कार्बन वाला होता है, सिक्स कार्बन। तो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनने सिट्रिक एसिड बनता है, इसलिए इसको सिट्रिक एसिड कहा जाता है। क्रेब्स और हैंस क्रेब्स नामक साइंटिस्ट ने इसके बारे में बताया, इसलिए इसको क्रेब्स साइकिल और ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड या TCA Cycle भी कहा जाता है, क्योंकि जो सिट्रिक एसिड होता है उसमें तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप होते हैं, तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़े रहते हैं, इसलिए इसको ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड भी कहा जाता है। बात यहाँ से स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा हम पहले का थोड़ा सा कंक्लूजन ले लेते हैं। तो हमारे पास बात यह आई थी कि जब हमारे पास glycolysis होता है, उसके बाद में जो पायरुवेट या पायरुविक एसिड जो बनता है, इस पायरुविक एसिड को अगर आप अगर आप इसको oxygen नहीं दो तो ये फर्मेंटेशन कर जाएगा बच्चों, ये फर्मेंटेशन कर जाएगा और दो चीजें बनाता है, एक लैक्टिक एसिड और इथेनॉल। चलो ये बात तो अलग हो गई। अगर इसको oxygen दिया जाए, यानी इसको oxygen वाली कंडीशन में डाला जाए, oxygen नहीं देंगे डायरेक्ट, oxygen वाली कंडीशन में इसको डाल रहे हैं हम, यानी इसको हम लेके जा रहे हैं किसके अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। किसके अंदर लेके जा रहे हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। जैसे इसको माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर लेके जाएंगे तो इसके मैट्रिक्स में एक और कंपोनेंट होता है जिसको कोएंजाइम कहते हैं, एसिटाइल कोएंजाइम। ये आके इसके साथ जुड़ जाएगा और आगे की प्रोसेस रन करेगी। यानी ये जैसे ही जुड़ता है देन हम कह सकते हैं कि ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड जो साइकिल है वो रन करने लग गई। इतनी बात हमने जान ली। अब कुछ और बातें, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया की अगर मैं बात करूं तो माइटोकॉन्ड्रिया में मैं आपको कुछ बातें बताऊं। ये माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, ये साइटोप्लाज्म है, बाहर क्या है, साइटोप्लाज्म, बाहर साइटोप्लाज्म है। तो बाहर मैंने करवाया glycolysis और glycolysis से मैंने बना लिया पायरुवेट और पायरुवेट को मैंने माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर करवा दिया और जैसे ही माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर करवाया तो मैंने क्रेब्स साइकिल रन करवा दी और क्रेब्स साइकिल जैसे ही रन हो जाती है देन यहाँ पे ATP कुछ डायरेक्ट ATP बन जाती है और कुछ डायरेक्ट ATP न बन के यहाँ पे कुछ चीजें बनती है मेरे पास, जैसे NADH2। वैसे NADH2 नहीं लिखना आप, NADH plus H plus, और ऐसे ही FADH2। FADH2 is a reducing agent, ये भी एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है जिसके बारे में मैंने लिखा है, इसकी full form flavin adenine dinucleotide. ये एक्चुअल में एक विटामिन बी ट्वेल्व को रेफर कर, सॉरी विटामिन बी टू को रेफर करता है, और उस, या फिर आप कह सकते हो कि एफ ए डी में विटामिन बी टू कंटेनिंग होता है। अब B two, vitamin B two यानी बॉडी के अंदर जितने भी विटामिन बी से रिलेट करते हैं, vitamin B one, B two, B twelve, ये एक्चुअल में फ्यूल जनरेट करने के काम आते हैं, अपनी एनर्जी बनाने के काम आते हैं। तो एक प्रकार का ये विटामिन होता है, ठीक है। और इसके अंदर रिड्यूसिंग, ये रिड्यूसिंग एजेंट क्यों है? क्योंकि ये अपने पास कंटेनिंग में हाइड्रोजन रखता है, जिसको ये दे देगा उसको ये रिड्यूस करवा देगा, खुद ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर F A D S two, N A D H two और ATP कुछ बन गए। अब ATP जो है वो डायरेक्ट बन गए, वो तो हमने अलग से काम में ले ली, डायरेक्ट ATP बन गई मेरे पास, ठीक है। अब इनका क्या करूं मैं, इनका क्या करूं, इनका मैं क्या करूं, तो इनको मैं क्या करूंगा भाई, इनको मैं ऑक्सीडाइज करवाऊंगा। क्या करवाऊंगा? ऑक्सीडाइज। ऑक्सीडाइज करवाऊंगा तभी तो अपने हाइड्रोजन छोड़ेंगे। आपको एक बात समझ में आनी चाहिए, अगर आप जैसे मान लो F A D H two लिखा, इसने अपने हाइड्रोजन दे दिए और ये एफ ए डी में कन्वर्ट हो गया, जिसको दिए वो रिड्यूस हो गया और इसने दिए तो ये खुद क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया। तो इनको मैं ऑक्सीडाइज करवाऊंगा। अब ऑक्सीडाइज सर माइटोकॉन्ड्रिया में पहुंच गए, अब आप, आप कहाँ ऑक्सीडाइज करवाओगे? तो आपको याद रखें ये जो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन होती है वहां पर सारा काम धाम होना है। और वहां पे आपके पास एक और नई चीज होती है जिसको आप क्या बोलते हो, एक और जो नई चीज होती है उसको आप क्या बोलते हो, F zero F one particles. ये यहाँ पे बहुत काम में आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे इसकी इनर मेम्ब्रेन के साथ ऐसे कुछ, आप इनको कहोगे इलेक्ट्रॉन कैरियर, क्या बोलोगे, इलेक्ट्रॉन कैरियर। देखो एक बात आप समझें, अगर F A S N A D H two है, जब ये अपने हाइड्रोजन डोनेट कर रहा है, जब ये अपने हाइड्रोजन डोनेट कर रहा है तो अपने दो इलेक्ट्रॉन भी तो छोड़ रहा है।
एक्चुअल में हम रिएक्शन में लगा रहे नहीं रहे, लेकिन आपको पता है जहां प्रोटॉन निकलते हैं वहां पर इलेक्ट्रॉन भी निकलेंगे। ये केमिस्ट्री की बात है भाई, प्रोटॉन रिलीज कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन भी निकलेंगे। अब ये ये जो प्रोटॉन, ये जो इलेक्ट्रॉन जो निकले हैं यहाँ से, इन इलेक्ट्रॉन का क्या होगा? ये इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इन मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास जाते हैं, ऐसे ऐसे करके इनके पास जाते हैं ऐसे, और लास्ट में ये इलेक्ट्रॉन, लास्ट में ये इलेक्ट्रॉन, क्योंकि यहाँ पर oxygen प्रेजेंट होती है, oxygen तो प्रेजेंट होगी, माइटोकॉन्ड्रिया के पास oxygen है, लास्ट में इलेक्ट्रॉन यहाँ इनके पास चले जाते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई सर। सर इन हाइड्रोजन का क्या हो, इन हाइड्रोजन का क्या भविष्य है? देखो बात को वापस से समझ में, अगर नहीं समझ में आए तो आप वीडियो को वापस से देख सकते हो पॉज करके। मैंने आपको एक बात बताई, क्या बताई कि glycolysis हुआ, glycolysis से बना पायरुवेट। क्या बना? glycolysis से पायरुवेट बना। यानी आप कह सकते हो कि ये ग्लूकोज था और ग्लूकोज से पायरुवेट बन गया। इस प्रोसेस को आप क्या कह रहे हो? glycolysis. क्या कह रहे हो? glycolysis. ये glycolysis वाली प्रोसेस होगी। पायरुवेट दो चीजों में काम आ रहा है, पायरुवेट दो चीजों में काम आ रहा है। मैं आपको थोड़ा डिटेल से समझ, ये मेरे पास ग्लूकोज, इस ग्लूकोज से बन गया मेरे पास पायरुवेट, बन गया पायरुवेट। इस ग्लूकोज से क्या बन गया? पायरुवेट। ये काम कहाँ हो रहा है? ये काम कहाँ हो रहा है? सेल। समझना बात को, ये काम कहाँ हो रहा है? सेल में। सेल में आपके पास एक नई चीज पड़ी है जिसको आप क्या कह रहे हो, जिसको आप क्या कह रहे हो? माइटोकॉन्ड्रिया। क्या कह रहे हो? अब आप इस चित्र को देख के बताओ, ये जो glycolysis है वो माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा है या फिर साइटोप्लाज्म में हो रहा है? साइटोप्लाज्म में हो रहा है। अब पायरुवेट पर डिपेंड करता है पायरुवेट के आगे क्या होगा। जैसे मान लो किसी बैक्टीरिया की बात करूं मैं, तो बैक्टीरिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होगा ही नहीं। अगर नहीं होगा तो जो पायरुवेट है वो आगे क्या करेगा? अगर बैक्टीरिया है उसके पास माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, वो एनारोबिक कंडीशन में भी जा सकता है, तो वो आपके लिए दो चीजें बना के देगा। एक तो आपके लिए क्या बना के देगा? लैक्टिक एसिड, और एक इथेनॉल। ऑब्वियसली आपको इथेनॉल ही बना के देता है। लैक्टिक एसिड तो जो ह्यूमन स्केलेटल मसल्स होती हैं उनके अंदर बनता है। बैक्टीरिया तो आपको इथेनॉल और CO2 ही बना के देगा, ये आपको CO2 नहीं देगा।
इतनी बात समझ में आ जाती है। देन वहां पे माइटोकॉन्ड्रिया नहीं। अब मैं आपसे ये पूछूं ये क्या हो रहा है बच्चों, ये क्या हो रहा है? आप बोलोगे सर ये फर्मेंटेशन प्रोसेस है। ये क्या है? फर्मेंटेशन। अब मैं आपसे पूछता हूँ फर्मेंटेशन प्रोसेस कहाँ हो रही है? कहाँ हो रही है? साइटोप्लाज्म में ही। कहाँ हो रही है? साइटोप्लाज्म। अब ये तो बात मैंने कर ली, ये बात तो मैंने कर ली मान लो बैक्टीरिया की, लेकिन ये यूकैरियोटिक सेल है और यूकैरियोटिक सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है, चाहे आप प्लांट की बात कर लो चाहे एनिमल्स की बात कर लो। अब ये जो पायरुवेट है यहाँ पे इसके अंदर चला गया, जैसे इसके अंदर चला गया इसको कोएंजाइम मिला और कोएंजाइम मिलते ही इसने आगे अपनी एक प्रोसेस स्टार्ट कर दी जिसको आप कहोगे क्रेब्स साइकिल। जैसे ही क्रेब्स साइकिल बनता है, मैंने आपको बताया इससे F A D, F A D H two, N A D H two और डायरेक्ट ATP बनते हैं। बन गई इतनी चीजें। अब बोल रहे सर इनका आगे क्या फ्यूचर है, तो मैंने बताया जो इनर माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस है उसकी जो इनर मेम्ब्रेन है यहाँ पे, ये आप बाद में पढ़ोगे कौन कौन से इलेक्ट्रॉन कैरियर होते हैं, ईटीएस में पढ़ोगे, तो ये ईटीएस में जाएंगे अभी। तो ये क्या है, ये यहाँ पे these are the electron carrier. क्या है? Electron carrier. तो आपको एक चीज मैंने अभी भी बताया, जब N A D S two बन रहा है और जब ये किसी को अपने हाइड्रोजन देता है तो इससे इलेक्ट्रॉन भी निकलेंगे। भाई हाइड्रोजन डोनेट कर रहा है प्रोटॉन के साथ, क्या निकलेंगे? इलेक्ट्रॉन। एक्चुअल में हम क्या है सभी अभिक्रिया में देखो, जैसे आप एच टू ओ तोड़ते हो तो आप क्या करते हो, H two plus O two, यही कर दिया आपने डायरेक्ट बैलेंसिंग। क्या आपको नहीं पता यहाँ से इलेक्ट्रॉन भी निकले हैं? इलेक्ट्रॉन तो निकले ही हैं, जैसे आपने उसमें पढ़ा था फोटो सिस्टम वाले में इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, चार इलेक्ट्रॉन निकले थे गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन भी निकलते हैं। अब बोलोगे सर इन इलेक्ट्रॉन का क्या होगा? ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से जैसे ही निकलते हैं, ये इलेक्ट्रॉन इन मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास मूव करेंगे। आप बोलोगे सर क्यों करेंगे ये मूव? क्योंकि इनको फाइनल जो फाइनल एंड है, टर्मिनल है, वहां पे इनको पहुंचना है और वहां पे इनके पास इंतजार कर रहा है कौन? oxygen. कौन इंतजार कर रहा है? oxygen. ठीक है, वो इंतजार कर रहा है। सर oxygen कहाँ से आप सांस ले रहे हो, oxygen कहाँ से आई? सांस ले रहे हो। इनको मैंने ऑक्सीडाइज करवाया, इनको मैंने ऑक्सीडाइज करवाया N A D S two और एफ ए। ऑक्सीडाइज कैसे करवा रहा हूँ सर? मैं इनका हाइड्रोजन सोर्स सारा रिमूव कर रहा हूँ, तो ये ऑक्सीडाइज हो गए। अब ये हाइड्रोजन का क्या होगा, इन हाइड्रोजन का क्या होगा? तो ये हाइड्रोजन जो है वो एक प्रकार के पावर है, तो हाइड्रोजन यहाँ पहुंच जाएंगे। इन हाइड्रोजन की एनर्जी को मैं हार्नेस्ट कर लूंगा और हार्नेस्ट करके एक एन ए डी यानी एक एन ए डी से निकला हुआ एच टू है उससे मैं तीन ATP बनाऊंगा।
तो यहाँ मेरे पास डायरेक्ट ATP बन रहे हैं, लेकिन जब मैं इनसे हाइड्रोजन रिमूव करूंगा और ईटीएस में लेके जाऊंगा तो मैं इनसे तीन ATP, एक NADH2 से कितनी बनाऊंगा, तीन ATP। तो आपको एक बात समझ में आनी चाहिए कि रिड्यूसिंग एजेंट के साथ साथ ये आगे जाके आपके लिए ATP भी जनरेट करके देंगे। इतनी बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। देन हम आगे चलते हैं। देखो citricacid cycle या TCA Cycle, ठीक है, क्रेब्स साइकिल भी कह सकते हो, इसको एम्फीबोलिक साइकिल भी कहेंगे। वाई वाई क्यों कहेंगे? बिकॉज एम्फीबोलिक का मतलब होता है इसमें कैटाबोलिक और एनाबॉलिक दोनों प्रोसेस चलती हैं, चीजें बनती भी हैं और चीजें टूटती भी है, इसलिए इसको मैं एम्फीबोलिक साइकिल भी कहूंगा। कौन सी साइकिल कहूंगा? एम्फीबोलिक। अच्छा, यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे आप क्या देख रहे हो? मेरे को ये पढ़ना है, मेरे को ये पढ़ना। आपने एक चीज पढ़ी थी पीछे चैप्टर में कि जो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट होते हैं वो फैट्स और प्रोटीन भी होती है। क्या फैट्स और प्रोटीन एसिटाइल कोएंजाइम में कन्वर्ट हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, लेकिन उनकी साइकिल अलग है, वो हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। जैसे फैट्स को अगर एसिटाइल कोएंजाइम में आपको कन्वर्ट करना है तो बीटा ऑक्सीडेशन नाम की एक प्रोसेस होती है, उसमें ले जाना पड़ेगा। अगर प्रोटीन को आप करना है तो डीएमिनेशन की एक प्रोसेस होती है। अगर आप कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज को इसमें एसिटाइल में कन्वर्ट कर रहे हो तो glycolysis अपनी एक प्रोसेस होती है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट से पहले मैं बनाऊंगा पायरुविक एसिड जो glycolysis द्वारा बनेगा। अब पायरुविक एसिड के पास जो है वो पायरुविक एसिड को मैं लेके जाऊंगा कहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। कहाँ लेके जाऊंगा? माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। और पायरुविक एसिड माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में जाके एसिटाइल कोएंजाइम बनाएगा। ये दो कार्बन वाला है एसिटाइल कोएंजाइम, क्या है? दो कार्बन वाला क्रेब्स साइकिल के लिए। आप बोलोगे सर इसके पास तीन कार्बन थे, यहाँ पे दो कैसे हुए? निकल जाता है एक कार्बन, ये एक कार्बन निकल रहा है। आप बोले सर इसको दो क्यों दिखा रहे हो? क्योंकि आपकी जो क्रेब्स साइकिल है वो दो बार रन करेगी। कितनी बार चलेगी? दो बार, क्योंकि एक बार जब वो चलती है तो वो तीन जो कार्बन होते हैं किसके पास? पायरुविक एसिड के पास तीन कार्बन होते हैं, इन तीन कार्बन को ऑक्सीडाइज करेगा और उनसे तीन CO2 बनाता है। लेकिन ग्लूकोज में कितने होते हैं भाई? अब यहाँ से कर रहे हैं छह कार्बन, कितने होते हैं? छह कार्बन। ये कार्बोहाइड्रेट है, तो ग्लूकोज की मैं बात करूं तो कितने होते हैं? छह कार्बन। तो छह कार्बन बनाने के लिए यानी छह कार्बन को हम ऑक्सीडाइज करेंगे, यानी छह के छह CO2 बनने चाहिए। तो यहाँ पे तो कितने बने? तीन। इसलिए साइकिल को कितनी बार चलना है? दो बार। कितनी बार चलना है ये बात भी याद रखिए। फिर एसिटाइल कोएंजाइम क्रेब्स साइकिल में एंटर होता है।
CO2 रिमूव होता है। जो रिड्यूस कोएंजाइम है ये आपको जब ऑक्सीडाइज होके ATP बना के देंगे, लेकिन ये कहाँ बना के देंगे आपको, ईटीएस में। कहाँ बना के देंगे, ईटीएस में। देन मैं आगे चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या होगा, इसको लिंक रिएक्शन कह सकते हो आप। आप जैसे ही क्रेब्स साइकिल में एंटर हो रहे हो तो इसको लिंक रिएक्शन कैसे बनाएंगे, ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज से बना पायरुविक एसिड या पायरुवेट, जिसको आप कह रहे हो glycolysis, glycolysis, ठीक है। और जैसे ये तीन कार्बन वाला प्रोडक्ट आपके पास आ गया, अब आप इसमें क्या करवा रहे हो, जैसे ही ये तीन कार्बन वाला प्रोडक्ट आ गया तो अब आप इसको क्रेब्स साइकिल में एंटर करवा रहे हो, क्रेब्स साइकिल में। तो क्या क्या करना है आपको कि भाई ये दो, ये जो तीन कार्बन वाला है इससे एक आप कार्बन निकाल दो, यानी एक CO2 रिमूव हो गई, तो इसके पास कितने बचे, दो। हमारे एक कार्बन का काम हो चुका है, मेरे पास तीन कार्बन है और तीन कार्बन को मैं कंप्लीटली ऑक्सीडाइज करवाऊंगा। तो जब एक कार्बन के साथ मैं oxygen जोड़ देता हूं तो एक का काम तो हो गया, एक CO2 तो आपका बन गया। अब इसके पास कितने कार्बन बचे, अब इन दो कार्बनों को मैं वापस इनसे दो बार क्या बनाऊंगा, CO2, ताकि इसका क्या हो जाए, ऑक्सीडेशन हो जाए। यही तो चाहते हैं हम, यही तो चाहते हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको एक चीज और याद रखनी है, यहाँ पे कोएंजाइम इसके अंदर इंटर हो जाएंगे, कोए, ठीक है, और ये इसके मैट्रिक्स में पड़े हैं, नए नए लेके आने हैं आपको। तो ये आपके पास जो प्रोडक्ट बनता है दो कार्बन वाला, एसिटाइल कोए टू सी, दो कार्बन। अब आप यहाँ आ जाओ बस, अब आप डायरेक्ट हम यहाँ पे बात करेंगे। देखो मेरे पास ये पायरुवेट है, obviously you can say pyruvic acid, ठीक है। ये जो पॉइंट से पॉइंट दिखा रखे हैं इनके कार्बन है, तो पायरुवेट में कितने कार्बन है, तीन कार्बन है। ये आपको अब कहीं पर भी आपको काउंट ऐसे देख, सबके पास कार्बन की संख्या, तो तीन कार्बन। अब मेरे को ये करवानी है लिंक रिएक्शन जो अभी अभी मैंने समझाई। भाई मैं पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम बनाऊंगा, और एसिटाइल कोएंजाइम में कितने कार्बन है, कितने कार्बन है इसमें, दो। तो आपको एक चीज इस चीज से पता लग गई, एक बात तो आपको पता लग गई कि मेरे को एक कार्बन को हटाना है, और कार्बन अकेला नहीं हटेगा oxygen के साथ जुड़ के, तो मैं एक CO2 को निकाल देता हूं। तो भाई एक का काम तो हमने कर लिया, अपने पास एक का काम तो हो गया। अब एसिटाइल दो कार्बन वाला बन गया। अब यहां पर क्या हो रहा है, इसको यहां से यहां तक मैं रिड्यूस भी करवा रहा हूं। क्या करवा रहा हूं, रिड्यूस करवाने के लिए आप इसको क्या दो, हाइड्रोजन दो, और हाइड्रोजन देने के लिए कौन आ रहा है, एनएडी।
सॉरी उल्टा हो गया, उल्टा हो गया। यहाँ पर आप पायरुवेट और पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम बना रहे हो, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये इससे दो हाइड्रोजन ले रहा है, मतलब इसको दे नहीं रहा। एनएडी आया, यहाँ से दो हाइड्रोजन पिकअप करता है, तो दो हाइड्रोजन पिकअप करने का मतलब oxygen का जुड़ना और हाइड्रोजन का रिमूव होना, तो हाइड्रोजन का रिमूव होना क्या कहलाएगा, तो इसका यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है जबकि इसका यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है। ये उल्टा हो गया थोड़ा सा, याद रखना, ठीक है, यही हो रहा है ना, यहाँ से यहाँ तक ऑक्सीडेशन, क्योंकि इसको हाइड्रोजन मिल रहे हैं, oxygen का जुड़ना और हाइड्रोजन का निकलना क्या है, ऑक्सीडेशन। और यहाँ पर तो ये साइकिल हमारी TCA Cycle है जिसको हम पढ़ रहे हैं। देखो यहाँ पे पायरुवेट है जो तीन कार्बन वाला है और एसिटाइल कोएंजाइम जो है दो कार्बन वाला है। एक्चुअल में आपको एक बात तो पता लग गई है क्या, कि यहाँ से CO2 रिमूव हो गया है, यानी एक कार्बन यहाँ से निकल चुका है और एक कार्बन का हमने क्या कर लिया, निपटान कर लिया एक तरीके से। निपटान का मतलब एक कार्बन को लेके हमने CO2 बना के रख लिया एक कार्बन से, ठीक है। यहाँ पे अगर यहाँ से यहाँ तक आप देखते हो तो इससे हाइड्रोजन रिमूव हो रहे हैं, तो इस प्रोसेस को मैं ऑक्सीडेशन कहूंगा। ये यहाँ इसमें ऑक्सीडाइज हो गया, लेकिन यहाँ पे ये एनएडी है जो H2O को, H2 को पिकअप करता है, इसलिए इसका रिडक्शन हो गया। ये बात छोटी सी आप याद रख लेना। देन इसको मैं लिंक रिएक्शन बोलूंगा जो अभी अभी हमने समझा। अब क्या होता है देखो, अब मैं आपको एक बात बताऊं, जैसे मान लो मेरे को एक बिजनेस का स्टार्टअप करना है, एक बिजनेस चलाना है, और बिजनेस जो है मेरे पास बिजनेस चलाने के लिए ऐसे मान लो दो लाख रुपए हैं, कितने, टू लाख, और बिजनेस के लिए मेरे को चाहिए छह लाख, कितने चाहिए, छह लाख। तो मैं क्या करूं सर, उधार ले लो आप। तो मैं इस ऑक्जेलेटे ऑक्जेले ऑक्जेलो एसिड एसिड से मैं फोर कार्बन बोरो कर लेता हूं, ठीक है। तो ये ऑक्जेलो एसीटेट या ऑक्जेलो एसिडिक एसिड, आप ऑक्जेलो एसीटेट बोल दो या एसिड बोल दो, एक ही बात है। यहाँ से ये इससे चार कार्बन लेता है। अब आप बोलोगे सर ये नई चीज कहाँ से आई, ये सारी चीजें पहले से पड़ी है माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। ये इसके साथ जुड़ता है और छह कार्बन वाली एक चीज बनाता है जिसको आप कहते हो सिट्रेट। ये सिट्रेट जब बन जाता है तो ये आइसोसिट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है, कोई कार्बन का लॉस नहीं होता। एक प्रकार से आइसोसिट्रेट में कन्वर्ट हुआ, एक प्रकार से आइसोमरेज कर रहा अपने आप में, ये आइसोसिट्रेट बन जाता है। लेकिन यहाँ आइसोसिट्रेट से ये बन गया अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड या अल्फा कीटो ग्लूट्रेट, आप बोल दो एसिड बोल दो ग्लूट्रेट बोल दो। यहाँ पे आप देखोगे पांच कार्बन है और इसके पास छह कार्बन है। एक बात समझ में आ गई मेरी, क्या, एक कार्बन का निपटान वहां हो गया था, एक कार्बन का निपटान यहाँ पर होने वाला है। ये छह कार्बन है।
यहाँ पे पांच कार्बन है, it means one carbon remove from this, और वो ऑक्सीडाइज हो गया oxygen के साथ जुड़ के, ठीक है। और वो ही प्रोसेस यहाँ पे वापस से जब ये एक प्रोसेस हो रही है तो हाइड्रोजन रिमूव होते हैं, हाइड्रोजन के लिए मैं एनएडी लगा देता हूँ जो इसको पिकअप कर लेता, और ये NADH plus H plus बन गया। तो मेरे पास एक NADH plus H plus यहाँ बन जाता है और एक प्लस यहाँ बन जाता है। अब एक चीज़ याद रखो, आप दिमाग में बिठा लो, थोड़ा सा याद रहेगा इसमें। जैसे ही जैसे ही यहाँ पर डीकार्बोक्सिलेशन होता है उसी दौरान यहाँ पे NADH plus H भी बन जाता है, दोनों साथ चल रहे हैं। देखो यहाँ पे CO2 निकला तो NADH plus H plus बन गया, यहाँ से CO2 निकला तो NADH plus NADH plus H plus बन गया। अब ये फाइव कार्बन वाला प्रोडक्ट हो गया अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड, ठीक है। देन ये जैसे ही यहाँ पे आता है तो इसके पास कितने हो गए, फोर कार्बन, कितने हो गए, चार कार्बन। इट मीन्स एक और रिमूव करवा दो, जैसे ये रिमूव करवाते तो साथ में ये आपका इधर हाइड्रोजन रिमूव निकल जाते हैं, हाइड्रोजन को पिकअप कर लेता है एनएडी। तो सीधी सी बात एक याद हो गई क्या, कि जहां जहां पर डीकार्बोक्सिलेशन होता है वहां वहां पर हाइड्रोजन बाहर निकलती है, उस हाइड्रोजन को कौन पकड़ लेता है, एनएडी। कौन पकड़ लेता है, एनएडी। आगे आ जाओ, चार कार्बन वाला। अब इसमें एक जगह डायरेक्ट ATP बन रही है, वैसे ATP डायरेक्ट नहीं बन रही, इनकी इनसे हम ATP बनाएंगे, इनसे हम ATP बनाएंगे लेकिन ईटीएस में, लेकिन एक जगह डायरेक्ट ATP बन रही है, ये ATP बन रही है, लेकिन ये ATP भी एक रिएक्शन के थ्रू बन रही है। देखो यहां से क्या होता है, जीडीपी जो होता है, जीडीपी गुआनोसिन डाइफॉस्फेट, ऊर्जा मॉलिक्यूल्स होते हैं, गुआनोसिन डाइफॉस्फेट जो होते हैं, यहां से एक फॉस्फेट को पिकअप कर लेता है और गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। ये गुआनोसिन डाइफॉस्फेट था, ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। अब इसने एक फॉस्फेट यहाँ पर इस एडीपी को दे दिया, एक फॉस्फेट, तो एडीपी जो होता है वो ATP में कन्वर्ट हो गया। वापस से देखना, गुआनोसिन डाइफॉस्फेट सक्सिनिल कोएंजाइम से जो चार कार्बन वाला है उससे एक फॉस्फेट ले लेता है, तो ये खुद बन गया किसमें, गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट में। अब ये गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट अपना एक फॉस्फेट जो है दे देता है किसको, एडीपी को, और वापस खुद किसमें बदल जाता है, जीडीपी में। ये यहाँ से उठा लेता है इसको दे देता है, यहाँ से उठा लेता है इसको दे देता है। समझ में आ रही है बात? ये जीडीपी यहाँ से एक फॉस्फेट लेता है, इसको देता है, जैसे इसके पास आया ये जी जीटीपी में कन्वर्ट हो गया गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ये अपना एक फॉस्फेट इसको दे देता है तो वापस इसी फॉर्म में आ गया, लेकिन जब इसको देता है तो ये ATP बना लेता है, तो डायरेक्ट ATP एक जगह बनती है।
आगे देखो, आपके पास एक नया रिड्यूसिंग कोएंजाइम भी यहाँ पे जुड़ रहा है, F A D, F A D। अब यहाँ पे आप याद रखना नो लॉस ऑफ कार्बन, अब कहीं पर भी सी ओ टू नहीं निकलेगी, ऐसे दिमाग में बिठा के चलो, क्योंकि हमारे पास कितने कार्बन थे इसके पास, तीन, तीन के तीन कार्बन को मैंने क्या करवा दिया, ऑक्सीडाइज, क्या करवा दिया। फिर आप बोल रहे सर ये अब जितना ये काम तो यहीं तक फिनिश हो गया, आगे प्रोसेस को क्यों चला रहे हो आप, आपका काम तो हो ही गया ना, डायरेक्ट लिंक करो ना। नहीं, इससे उधारे लिए थे ना कितने, तो ये चार इसको लौटा के भी आने हैं ताकि ये अगली बार अपने को दे दे। बिजनेस का रूल तो यही है कि भाई इसको देंगे तभी तो अगली बार दे देगा। तो भाई ये जो बच गए ना, अब कहीं पर भी आपको कार्बन का लॉस नहीं करवाना, क्योंकि जैसे ही आपने कार्बन का लॉस करवाना तो इसके पास बेचारे के पास कम पड़ जाएंगे और इसको चार कार्बन बिना ये चलेगा नहीं। तो आपको क्या करना है, यहाँ से इससे एक बार और हाइड्रोजन निकलते हैं, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर कार्बन का कोई लॉस नहीं होता। इससे डायरेक्ट फ्यूमरेट बनता है, वो भी चार कार्बन वाला, एच टू एंटर होता है, मेलेट या मेलिक एसिड बनता है, वो भी चार कार्बन वाला। यहाँ पर एक बार वापस से एनर्जी को हार्नेस्ट कर लिया जाता है। लेकिन याद रखिए यहाँ पर वैसे मैंने बताया था एक लॉजिक रूप से कि जहाँ जहाँ सी ओ टू बनती है वहाँ वहाँ आपके N A D H two भी बनेगा, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हो रहा है। आप थोड़ा सा दिमाग सेट कर लेना क्या कि सर इधर अगर मैं करवा दूंगा तो इसके पास कार्बन का लॉस हो जाएगा। तो आपके पास देखो, अब मेरे पास जो चार कार्बन थे मैं इस बंदे को वापस दे देता हूँ, ले भाई तू पकड़, क्योंकि मेरे को तो वापस स्टार्ट करनी है, दूसरा चक्कर भी लेना। तो मेरे पास अगर दूसरा चक्कर के लिए तू उधारे नहीं देगा तो मैं आगे कैसे बनाऊँ। अब बोले सर आप क्या किए यहाँ पे, आपने किया क्या, आपने एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया मैं कि इसके पास उधारे ले ली, इसके पास तो बिजनेस क्या, इसने क्या कमाई की, कमाई कर ली भाई इसने बहुत सारी। देखो अब मैं आपसे बोलता हूँ कि इसमें इसके तीन कार्बन थे, तीन कार्बन से इसने तीन जगह क्या बना दी, सी ओ टू, क्या बना दी, इसका काम हो गया, हो गया। देन इसके बाद इसके पास N A D H two कितने बने, गिन के बताओ काउंट करके। ATP डायरेक्ट कितना बना, तो बंदे ने तो बहुत सारी कमाई कर ली और चार कार्बन अगले के दे भी दिए। अगर आप इसको ईटीएस में लेके जाते हो तो इन तीन से तीन को मल्टीप्लाई कर दो आप, नौ ATP आपको यहाँ मिल जाएंगे। अगर इसको देखते हो आप तो एक F A D H two से दो ATP बनते हैं, याद रखोगे आप, N A D H two से तीन ATP बनते हैं और F A D H two से दो, तो दो ATP मेरे पास यहाँ बन जाते हैं, ठीक है। एक ATP मेरे पास डायरेक्ट है, टोटल काउंट करो दस और बारह, बारह ATP. अब मैंने कहा आपको ग्लूकोज के सारे कार्बन को क्या करवाना है, ऑक्सीडाइज, तो एक बार में मैं तो कितने निकाल के लाया था, तो इसको मैं एक बार वापस चालू कर दूं, तो चालू कर दूं तो इसको मैं दो से मल्टीप्लाई कर दूं, टोटल आपके पास समझ में आ गई कहानी? कहानी समझ में आई? ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन ध्यान रखें ये जो है ना डायरेक्ट ATP बन गया वो तो काम आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर भी तो एनर्जी लग रही है, लेकिन ये आपको कहाँ देंगे, कहाँ जाके देंगे आपको, ईटीएस में। कहाँ देंगे, जैसे मैंने आपको बताया था ना अभी अभी, जैसे स्टार्ट में बताया, ये जो F A D H two और N A D H two ये आपको ईटीएस में जाके ATP बना के देंगे। अब अगली प्रोसेस हम ईटीएस ही पढ़ेंगे। तो मेरे पास एक glycolysis हो जाता है, glycolysis से मैं क्या कर लेता हूँ, पायरुविक एसिड को रन करवा लेता हूँ, यानी जो पायरुवेट बनता है वहाँ पे मेरे को तीन N A D H two plus एक F A D H two plus एक डायरेक्ट ATP तथा तीन कार्बन को मैं ऑक्सीडाइज भी करवा लेता हूँ, और जिससे मैंने उधारे लिए उसको वापस भी दे देता हूँ, ऑक्जेलो एसीटेट को मैं वापस भी दे देता हूँ। और जो सिट्रिक एसिड है वो छः कार्बन वाला होता है, इसलिए इसको फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है, इसलिए इसे सिट्रिक साइकिल भी कहा जाता है। देन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मेरे ख्याल से मैंने इसको बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझा दिया है, और बाकी थोड़ा बहुत आप भी इसको देखें, घर जाके इसको रिवाइज करें। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।